दोस्टों जब भारत में फिल्में बनना शुरू हुआ तो कोठी की वैश्य और टवईफों ने भी फिल्मों मे काम करने से मना कर दिया था और फिल्मों में काम करना वैश्य व्रित्टी से भी नीच काम समझा जाता था 1990 और 2000 के बाद में अच्छे परिवारों के बच्चे भी यहां पर करियर बनाने लगें लेकिन कोईले की दलाली में हाथ काले ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता इसलिए अच्छे घरों के बच्चे भी यहां आकर इसी गंदगी का हिस्सा बनने लगें और उसी की तरह काम करने लगें पूराने समय में नाव कमा चुके और आज महान बने बैठे कितने लोगों का इतिहास इतना काला है कि वो कभी भी सामने आही नहीं पाता दोस्तों आज हम जिस महान फिल्मी हस्ति की बात करने वाले हैं वो है नाना भाई भट महान ठर की फिल्मेकर महिश भट की पीता नाना भाई भट महिश भट की विवादों से चोली दामन का साथ रहा है दो-दो शादिय करना, खुद की बेटी को लिप लॉक करना और ये कहना कि वो मेरी बेटी न होती तो मैं उससे शादी कर लेता ये दिखाता है कि महिश भट अपनी बेटी को किस नजर से देखता है इस सब के बावजूद धेर सारे अफेर्स रखना वो भी छोटी-छोटी उम्र के नई एक्ट्रिस के साथ में मतलब महिश भट एक गंदी मांसिक्ता की पैदाईश है लेकिन सवाल ये है कि कोई भी इंसान इतनी गंदी सोच कैसे रख सकता है अपनी बेटी के लिए या फिर किसी दूसरी महिलाओं के लिए कैसे कोई इतना गंदा सोच सकता है लेकिन इंसान की सोच इस बात पर निरभर करती है कि वह कैसी family से belongs करता है इसी को जानने के लिए महेश भट के पीता यानि कि नाना भाई भट के बारे में जानना बहुत ही जुरूरी है दोस्तों महेश भट के पीता नाना भाई भट उर्फ यश्वंत भट उर्फ बटुक भट 1940 और 50 के दर्शक में एक बहुत बड़े डारेक्टर थे उन्होंने एक फिल्म प्रोडुस भी की थी और तीन से चार फिल्में उन्होंने खुद लिखी भी थी नाना भाई भट का जन्म जून 1915 को पुरुबंदर गुजरात प्रिटिश भारत में हुआ मा कोठे पर तवायफ थी और पिता वहाँ पर दलाली का काम किया करते थे दलाली करते करते दोनों के बीच अफेर हुआ फिर कुछ समय के बाद नाना भाई भट का जन्म हुआ शुरुवाती पालन पोशन उसी तवायफों की गंदी गली में हुआ फिर एक समय ऐसा आया जब नाना भाई भट की मा कोठे से रिटायर हो गई और वहीं पर खुद दलाल बन गई तवायफ रिटायर तब होती है जब जिस्म की खुपसूरते खत्म हो जाती है यानि ग्रहकों को चरम सुख देने में नाकाम साबित होती है नाना भाई भट के माता पिता ने शादी नहीं की थी लेकिन वो साथ में रहते थे नाना भाई की पढ़ाई लिखाई बहुत ज्यादा नहीं हुपाई थी क्योंकि वो ऐसी जगह पर रहते थे जहां बच्चे बड़े होकर गलाल बनते थे लेकिन नाना भाई को फिल्मों का बड़ा शौक था और यही वज़ा रही कि 24 साल की उम्र में उसने घर छोड़कर बंबई आ गए और यहीं स्ट्रगल करना शुरू कर दिया जहां पर उसका बड़ा भाई पहले से ही काम करता था वो फिल्मों में असिस्टेंट डिरेक्टर का काम किया करता था नाना भाई को उन्होंने बंबई बुलाया था भाई के पास आने यानि कि बंबई आके नाना भाई ने साउंड रिकॉर्डिस्ट के रूप में काम करना शुरू कर दिया इसके कुछ समय के बाद इन्होंने अपने भाई की कहानी लिखने में भी मदद की खुद तो लिखना पढ़ना जादा जानते नहीं थे लेकिन कहानी लिखने में अपने भाई की मदद किया करते थे साल 1942 में खुद से पहली बार एक पूरी कहानी लिखी फिल्म का नाम था बाबु भाई मिस्तरी इसके बाद में मुकाबला और इसी के जैसे और चार पांच स्टोरी लिखी और यहां सेन का करियर एज राइटर शुरू हो गया उस वक्त नाना भाई ने अपना फिल्मी नाम रखा था बटुक भट इसके बाद 1947 में मौज फिल्म में असिस्टेंट डिरेक्टर बने इसके बाद बटुक भट ने हंटर वाली की बेटी सुधार इसके साथ ही दो-तीन फिल्में और डिरेक्ट की साल 1946 में खोद का प्रोडिक्शन हाउस खोल लिया और नाम रखा दीपक पिक्चर्स नाना भाई ने सौ से भी ज़्यादा फिल्में बनाई और फिल्मों में जो डबल रोल वाले कैरेक्टर जो आज की डेट में हम देखते हैं इनको पहले बार बनाने का सुरेज जो जाता है वो नाना भाई भट को जाता है उन्होंने ही पहले बार बॉलिवड में डबल रोल वाले फिल्म बनाई थी नाना भाई के शादी हेमलिता से हुई थी नाना भाई के शादी के समय उनका नाम यश्वन भट था लेकिन बाद में उनका नाम नाना भाई भट लिखा जाने लगा नाना भाई अपने समय में बहुत ही अयाश और दिल फेक इनसान माने जाते थे शादी और बच्चे होने के बाद उनका अफेर चला शिरीन मुहमद अली के साथ में शिरीन मुहमद अली एक अक्टरिस थी जो बहुत ज्यादा सक्सेज तो नहीं थी लिकिन वो एक्टिंग किया करती थी खेर नाना भाई और शिरीन का अफेर हो गया और इसके प्यार के किस से पूरे इंडस्ट्री में मश्यूर होने लगे उसमें तक नाना भाई पांच बच्चों के पीता भी बन चुके थे जो कि उनकी पहली पतनी हेमलता से थे नाना भाई और शिरीन के प्यार ने इतनी खामोशी से महनत की कि महेश भट के नाम की सफलता ने चारों तरफ पहल कम अचा दिया मतलब बिना शाली के महेश भट पैदा हो गए इसके बाद नाना भाई की पहली वाइप को पता चला तो घर में कोहराम मच गया और मजबूरी में नाना भाई को शिरीन से रिस्ता तोड़ना पड़ा सब कुछ शान्थ हो गया था लेकिन तभी शिरीन ने मुकेश भट नाम का एक और तौफा दुनिया वालों को दे दिया तब पता चला कि नाना भाई ने मेहनत करने में कभी आलस नहीं की और वो चोरी छीपे लगातार मेहनत कर रहा था नाना भाई के अयाशी से शिरीन ने दो बच्चे को पैदा किया तो दूसरी तरफ नाना भाई ने अपनी पहली पत्नी हेमलता को भी कभी भी खाली पेट नहीं रहने दिया पांच बच्चे पहले से ही थे और दो बच्चे और पैदा हो गए इस तरह पहली वाइफ से टोटल साथ बच्चे पैदा हुए पांच बेटियां और दो बेटे साथ वो और दो ये यानि कि टोटल नौ बच्चों का उत्पादन नाना भाई के करक कमलो दवारा हुआ नाना भाई ने कभी भी शिरिन मुहम्मद से शादी नहीं किया और वो हमेशा नाना भाई के रखेल के रुख में बॉलिवूड में फेमस रही नाना भाई ने भी बस बच्चे पैदा किया और उनकी कभी कोई जिम्मेदारी तक नहीं उठाई इस बात को महिश भट अपने कई इंटर्व्यूज में बोल चुके हैं कि उसके पास उसके फादर का दिया हुआ सिर्फ एक सरनेम है बाकी पिता ने कभी न तो उनको समय दिया और नहीं इज़द दी और नहीं प्यार दिया नाना भाई शिरिन मुहम्मत के पास समय समय पर आते तो रहते थे लेकिन अपनी हवस मिटाने के लिए नाना भाई ने कभी भी महेश या मुकेश पर ध्यान नहीं दिया उन्होंने कभी ध्यान नहीं दिया कि उनके बच्चे पढ़ने जाते हैं या फिर नहीं या वो ठीक है या फिर नहीं इस तरह कि कोई भी जिम्मेदारी उन्होंने नहीं नहीं नी भाई शिरिन मुहम्मत की बेहन महरबानू भी फिल्म एक्ट्रिस थी जिन्होंने पुर्णीमा के नाम से फिल्मों में काफी ज्यादा काम किया था इमरान हाश्मी उन्हीं पुर्णीमा का पोता है नाना भाई ने शिरिन को सिर्फ अपनी हवस मिटाने के लिए रखा हुआ था उससे बच्चे हुए तो उनका कभी ध्यान नहीं रखा शिरिन मुहम्मत के घर आते अपनी हवस मिटाते और वापस चले जाते महेश भट और मुकेश भट को अपने बचपन में हजारों बार नजाज औलात के ताने सुनने को मिलते थे और ये बात हमेशा महेश भट अपनी इंटर्वियूज में पोलते रहते हैं लेकिन शिरिन मुहम्मद ने कभी भी किसी की परवान नहीं कि और वो नाना भाई के साथ बंद कम्रे तक ही स्लिमित रही ना नाना भाई ने शादे करने को कहा और ना ही शिरिन मुहम्मद ने हाँ नाना भाई का एक फादा ये हुआ कि महेश और मुकेश को अपने बाप का सरने मिल गया भट इसकी वज़ा से उन्हें बॉली वूड में आसानी से काम मिलता चला गया था महेश भट का ये जो नाम है महेश खुद नाना भाई ने रखा था लेकिन महेश को कभी भी अपना नाम पसंद नहीं आया वो चाहता था कि उसका एक मुसलिम नाम हो महेश की एक छापूरी तब हुई जब उसने अपना धर्म चेंज करके अपना नाम रखा असरफ भट सोनी राजदान जो की एक दूसरी वाइफ है आलिय भट की मदर है उसने भी अपना धर्म चेंज करके इसे शादी की थी नाम रखा था शकीना 1986 में इन दोनों ने शादी के समय अपना धर्म चेंज किया था नाना भाई अपने समय में अयाश थे नाजायज बेटों को पैदा करके छोड़ दिया तो वैसे ही सोच महश भट की भी रही है नबाब को रेस्तों की कदर थी और नहीं खुद महश भट को है महश भट ने जब फिल्मों में अपना करियर बना लिया तो उसने अपनी मा को नाना भाई से अपना रेस्ता तोड़ने को बोल दिया था लेकिन तब तक नाना भाई के पुरूजों ने भी काम करना बन गर दिया था तो उन्हें भी शिरीन की कोई जरत उस समय नहीं थी और इन दोनों का रिष्टा जो था वो पूरी तरह से खत्म हो चुका था नाना भाई की मौत 1999 में हुई थी और आखरी के 20-25 सालों में नाना भाई और शिरीन मुहम्मद में ना तो ज़्यादा मुलाकाते हुई और नहीं इनका कोई रिष्टा रहा क्योंकि जो शारिक भूग थी वो बात के सालों में उतनी नहीं रही जितनी जवानी में थी उन दोनों का रिष्टा बस इतना ही रहा कि बंद कमरों में एक दूसरे की हवस को शान्त करते थे और फिर अपने अगले मिलन तक अंचान बन जाते थे पहले के समय में रोक थाम के कोई साधन तो थे नहीं और यही वजह रही महेशर मुकेश की रूप में दू अनमूल रतन मिलने के शिरीन मुहमद एक एक एक्ट्रेस थी उन्होंने बहुत ज़्यादा फिल्मों में काम नहीं किया था कुछ फिल्मों में काम करने के लावा वह एक फ्लॉप एक्ट्रेस रही थी इसी वजह से उन्होंने नाना भाई की रखिल बनकर पूरी जिंदगी गुजार दी और इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि उन्होंने जिंदगी गुजारने के लिए नाना भाई से फाइनेंसिली सपोर्ट मिलती रही थी उन्होंने कभी कोशिश ही नहीं की की बच्चों को उनका हक दिलाए जाए शायद नाना भाई और शीरीन के बीच में ये पहले से ही तै हो गया था कि तुम मुझे खुश रखो और बदले में मैं तुम्हें पैसे देता रहूँगा ये भी एक कारण था कि नाना भाई ने कभी भी अपने बच्चों को यानि कि मखेश और मुकेश को बाप की तरह ना तो समय दिया और नहीं प्यार और नहीं इज़्जद दी जबकि पहली बीवी के जो साथ बच्चे थें उनको खूब प्यार दिया अच्छी सुनका पालन पोशन किया नाना भाई एक अयाश और एक थरकी फिल्म मेकर थें उनके माबाप वैसे खुद गंदगी का हिस्सा थे और उसने खुद भी महेश और मुकेश के रूप में उसी गंदगी को आगे बढ़ा दिया नाना भाई भट खुद जितनी गंदी सोच वाला इंसान रहा है उसे सोच को महेश भट ने आगे बढ़ाया और बेटी तक को नहीं बख्षा परिवार और परिवरीश का असर हमारे सोच पर हमेशा देखता है लेकिन अगर इंसान अपनी सोच बदलना चाहे तो कोई मुश्किल काम भी नहीं होता महेश भट खुद कहता है कि वो एक मुसलिम औरत की नाजाज अौलाद है जिसने बिन शादी के उसे पैदा कर दिया मतलब खुद महेश को भी अहसास है और ये समझ है कि वो नाजाज है लेकिन बावजूद इसके महेश ने अपनी गंदी सोच को अपने से दूर नहीं किया बेटी से शादी की एक्षा उसे लिपकिस करना दिखाता है कि ये उसी गंदी सोच को आगे बढ़ाने का काम करता है इसके लावा इसका भाई मुकेश भट उसकी फिल्मों को देखकर कोई भी बता देगा कि ये दोनों भाई एक ही जैसे सोच रखते हैं असलिलता और अंडल वर्ड यही सब इनकी फिल्मों की थीम होती है हाँ मुकेश भट शुरू में कुछ अच्छी फिल्में बनाई थी लेकिन ज्यातर वैसे ही फिल्में बनाई हैं जैसे कि इनके माबाप की असल कहानी थी नाना भाई भट और श्रीन मुहम्मद ने बंद कमरे में जो नीव रखी वो आज भी देश में उसे गंदगी को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है महेश भट के बाद पूजा भट इस परंपरा को आगे बढ़ा भी रही है और ये उसकी फिल्मों से साफ दिखने भी लगा है यानि कि ये लोग कोठे और तवायफों के गली से निकल कर बले ही आज की डेट में आलिशान बंगलों में रहने लगे हूँ भले ही आलिशान जिन्दगी जीते हूँ लेकिन सोच अभी भी कोठे वाली ही पकड़ के बैठे है तो दोस्तों आग इस वीडियो में बस इतना ही आपका क्या कहना है नाना भाज भट और मुकेश भट महेश भट के बारे में आप कॉमेंट करके चुरू बताना जाहिंद